आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और BOLOGY डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Chromosomal disorder are caused due to the absence or abnormal arrangement of one or more chromosome. तो जो chromosomal डिसऑर्डर हैं उसका कारण ये है कि कई बार ये एब्सेंट हो जाते हैं और कई बार इनकी एबनॉर्मल अरेंजमेंट देखी जाती है। Failure of segregation of chromatid during cell division, cell cycle results in the gain or loss of a chromosome and is called aneuploidy. यहाँ पे एक टर्म दी गई है aneuploidy, इसका मतलब है कि cell division के दौरान अगर एक फेलियर हो जाए किसमें, सेग्रीगेशन, सेग्रीगेशन मतलब अलग-अलग होना, किनका, क्रोमेटिड का, जब ये अलग-अलग सही ढंग से नहीं होंगे तो एक सेल में ज्यादा chromosome हो जाएँगे और एक सेल में कम chromosome हो जाएँगे। इस कंडीशन को हम कहेंगे aneuploidy. फिर बात किया failure of cytokinesis after telophase stage of cell division result in an increase in a whole set of chromosome in an organism and this is known as polyploidy. तो यहाँ पे एक और टर्म इस्तेमाल किया polyploidy. पॉली वर्ड का मतलब होता है मैनी, यानी कि जो organism है उसमें सेट ऑफ chromosome जो है वो क्या हो जाए, डबल हो जाए, पूरा होल सेट ऑफ chromosome जो है वो डबल हो गया। इसका कारण क्या था कि सही से cytokinesis, या cytokinesis का मतलब होता है कि जो साइटोप्लाज्म है वो सही से डिवाइड नहीं हुआ, जिसकी वजह से एक सेल में chromosome का नंबर जो है वो डबल हो गया। अब यहाँ क्वेश्चन पूछा है there are a total number of dash pair of autosomes in a normal human cell. तो अगर हम एक नॉर्मल ह्यूमन सेल की बात करें तो इसके लिए एक रिप्रेजेंटेशन है two N is equal to forty six. Two N represent करता है कि सारे chromosome पेयर्ड में है, फोर्टी सिक्स रिप्रेजेंट करता है नंबर ऑफ chromosome को, यानी कि जो नंबर ऑफ chromosome है किसी भी ह्यूमन सेल के अंदर वो कितने हैं, फोर्टी सिक्स। सारे कैसे हैं, पेयरिंग के अंदर पेयर्ड है, यानी कि एक सेट हमारा आया है मदर से और दूसरा सेट आया है फादर से। दैट इज वाई हम क्या हैं, डिप्लॉयड ऑर्गेनिजम्स। हमारी बॉडी में फोर्टी सिक्स यानी कि ट्वेंटी थ्री पेयर जो है chromosome के प्रेजेंट होते हैं। इन ट्वेंटी थ्री पेयर्स में से ट्वेंटी टू पेयर्स जो हैं उनको हम कहते हैं autosomes, जो कि नॉर्मली, नॉर्मल फंक्शनिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल है। बच गया वन पेयर। ये वन पेयर किस काम आता है, ये आता है सेक्स डिटर्मिनेशन के और सेक्सुअल करेक्टर्स को एक्सप्रेस करने के। इन chromosomes को हम कहते हैं सेक्स chromosomes. ये डिपेंड करते हैं जेंडर के ऊपर। मेल में होते हैं एक्स वाई और फीमेल में होते हैं एक्स एक्स, तो ये वेरी कर सकता है।
यहाँ पे जो टोटल नंबर ऑफ autosomes की बात की है तो autosomes पेयर में कितने होते हैं? 22, तो 22 पेयर जो है उसका प्रेजेंट होगा। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 1 22।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।